तो मैं आपका दोस्तों मान में आपका सवागत है दोस्तों अभी बहुत गर्मी पढ़ रही है बहुत ही हीट हो रही है दोस्तों बहुत गर्म हो रहा है तो हमारे वर्स को बहुत प्रॉलम हो सकता है दो हमारे वर्स हीच श्ट्रॉक में जा सकता है दोस्तों और शाम के तीन बातों में हमें सहोधान दरना चाहिए दोस्तों आज मैं इसके बारे में बात करने वाला हूं दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो पसना है तो लाइक शेयर जरू कर ले अगर गर्मी बहुत बढ़ जाती है तो फोल्टरी फार्म के अंदर बाहर का टेंप्रेश्र बहुत ज्यादा है हो जाता है तो दोस्तों हमारे फार्म के अंदर मोटलेटी अटैक हीट इस्ट्रॉक होना चालो हो जाता है दोस्तों तो हमें क्या करना चाहिए दोस्तों गर्मी जब होती है है तो हमें medicine बिटामीन c की की दे सकते हैं जिसके अदर विटामीन c हो याट्यौल पॉडर हो सकता है दोस्तों ईहुट्ट और हमें फोल्टर फ्रह में एच्छे से और just तो अगर हम अगर उपर पानी का स्प्रे करते हैं तो दोस्तों अगर आपके फोगर नहीं है तो हम इस तरह से पंप लेकर हम उनकी उपर इस प्रे करेंगे हर आदे घंटे को तो हमारा ऐस अच्छा रहेगा और हिस्ट्रॉक भी नहीं हुएगी और मोर्टलेटी भी नहीं हुएगी दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे वीडियो के अंदर कि तरह से व्मारे फ्वालमद के फोगर नहीं है तो हम जो अदर 1 यह पूंप रहता है स्प्रेड पॉम्प तो हम उससे कर रहे हैं जो दोस्तोफिenta सेमें स्प्रेड करना है खग्ड़ंवuschale कम हो जाए दूंदोफ आज से हमें आदे घंटे में एक गंटे में ऐसा है एक किस्प्रे करना है अपने फॉल्टर फार्म के अंदर और अगर हमरे फ्यान है तो वह भी बहुत यह अच्छा है बहुत यह हवा आ जाता है अंदर जिससे हमारा बर्स हिट इस ट्रॉक में जाता नहीं और अटाक भी कम हो जाता है दोस्तों अगर हम इस तरह से स्प्रे करेंगे तो दोस्तों बहुत यह अच्छा रिजल्ट आता है दोस्तों हम ऐसे ही दिन में चार-पांच बार स्प्रे करते हैं आज की वीडियो में बस इतना ही अगली वीडियो के लिए हमाँ चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आकन तो जरू दो बाले और वीडियो पसन है तो लाइक शेर जरू करें